गाइज अगर मैं आपसे पूछू कि एक 6 साल का बच्चा क्या करता है तो आप कहोगे खेलता है, पढ़ता है, खाता है और सो जाता है यह उसका में रूटिन होदा है पूरे दिन का लेकिन अगर मैं आपको ऐसा बता हूँ कि एक 6 साल का बच्चा द्रग्स भी लेता है द्रक्स की लत लग गई थी और जब वो 16 साल का हुआ तब उसने स्कूल छोड़ दी सिर्फ 16 साल की उम्र में और फिल्म में काम करने लगा क्योंकि उसकी फैमिली भी फिल्म बैक्राउंड से ही बिलॉंग करती थी और उसमें भी पैशन था फिल्म में काम करने का इसलिए वो काम करने लगा लेकिन उसकी ड्रक्स की लत की वज़े से वो दीरे दीरे बरबाद होने लगा वो चाहते हुए भी उस ड्रक्स को छोड़ नहीं सकता था और एक टाइम ऐसा आया जब उसको उस ड्रक्स की वज़े से एक साल के लिए जेल जाना पड़ा और जेल में भी उसकी हरकते हैसी थी कि कैदी उसको पीठते थे उसको बहुत मार पड़ता था लेकिन उसमें सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था वो रुका नहीं उसको जो करना है जो बनना है वो चाहे कुछ भी हो जाए वो करके रहता था और जब वो जेल से छूटा तब उसने एक कमिंटमेंट क पूरे वर्ल्ड में इतने सारे हैं मैं और आप हम सब लग उस यूनिवर्स के फैंस है उसके एक कैरेक्टर के लिए उसको ओफर आया और अभी तक उस बंदे ने मार्वेल के साथ दस से भी ज़्यादा फिल्में कर ली है अभी तक नहीं पहचाने वो हम सब के चाहीते है ज लक्स लिया एक ऐसा इंसान जो जेल भी गया जिसने लोगों के ताने भी सुने लेकिन वो रुका नहीं उसने कभी भी हार नहीं मानी और आज पूरा वर्ल्ड उसको आयन मैन के नाम से जानता है और वो अपनी रियल लाइफ में भी एक आयन मैन है जिनकी टोटल लेट वर् की है जिसको में इंडियन रूपीज में कनवर्ट करू तो 22 अरब 33 करोड 86 लाख 60,000 रुपे होते है इतनी बड़ी नैट वर्ट डाउनी जुनियर की है अब आप आईडिया लगा लो एक इंसान क्या कर सकता है इंसान चाहे तो ड्रग्स भी ले सकता है इंसान चाहे तो जे